मुंगेर में जमालपुर जक्षन पर शुक्रवार को एक यात्री की जान आर्पीएफ की दो महिला सिपाहियों ने बचाली भागलपुर की उल रेल खंड के बीच एक वेक्ति चलती ट्रेन में चटने के दोरान ट्रेन और प्लाटफॉर्म के बीच फस गया इस दोरान वहां मौजुद आर्पीएफ की दो महिला सिपाहियों ने उसे घीच कर बाहर निकाला वहां मौजु सीसी टीव में महिला सिपाहियों की बहादरी कैद हो गई जो अब सामने आया है दरसर शुक्रवार के सुबा 927 में विनोज सर्मा ब्रामपुत मेल एक्सप्रेस से दिल्ली जा रहे थे चेन जमालपूर रेलवे स्टेशन के प्लाटफॉर्म संख्या एक पर पहुची यहां उसी ट्रेन के एसी कोच से विनोज सर्मा नीची उत्रे फिर स्टेशन के स्टॉल पर एक कप चाय खरीद कर पी रहे थे फिर चाय पीते पीते बोगी की तरफ बढ़ने लगे इस दोरान ही चेन खुल गई एक हाथ में चाय का कप तो दूसरे हाथ के सहारी बोगी का हैंडल पकर लिया इसके बाद चड़ने की कोशिश करने लगे तब ही पैड फिसल गया फिर चलती ट्रेन और प्लेटफॉर्म के बीच बने गैप में गिर गये वहीं प्लेटफॉर्म संख्या एक पर ड्यूटी पर मुस्तेद दो आर्पीएफ की जवान महिला सिपाही अंकिता और एसल मीना ने बहादुरी दिखाई अपनी जान की परवा किये बेगर वहां पहुची यात्री विनोज सर्मा को घीच कर प्लेटफॉर्म पर निकाल लिया इससे उनकी जान बच गई पस्ची बंगाल के मालदा के रहने वाली विनोज सर्मा दिल्ली जा रहे थे प्लेटफॉर्म पर गिरे यात्री को किसी परकार की कोई चोट नहीं आई है इसके बाद उस यात्री को पीछे से आ रही दूसरी ट्रेन से दिल्ली भेजा गया प्लेटफॉर्म पर मौजुद अन्य लोगों ने विनोज और महिला आर्पियफ कॉंस्टेबल की सरहाना करते दिखे दोनों जबाज महिला कॉंस्टेबल ने बताया कि जमालपूर स्टेशन पर ऐसी पहली घटना नहीं है स्टेशन पर ट्रेन पकरने की जल्दी और लापरवाही में लोग अपनी जान को ही जोखी में डाल लेते हैं आर्पियफ हमेशा यात्रियों की सुरक्षा के लिए ततपर है दोनों महिला पुलिस ने यात्रियों से अपील करते हुए कहा कि चलती च्रेन में उतरना और चड़ना नहीं चाहिए वीरो रिपोर्ट आईवी टीवी सुप्रीम फरनीचर नाम ही काफी है रेंज ऐसा कि देखेंगे तो देखते रह जाएंगे यहां आपको मिलेगी चार सो से लेकर चार हजार तक के कुरसी तो देर मत कीजिए होलसेल और डिटेल के लिए आईए बिहार के एक मात्र डीलर लवली इंजिनियरिंग इंटरप्राइजेज में हमारा पता है नाला रोट पटना जानकारे के लिए नम्मरों पर भी संपर कर सकते हैं 9931230990 या फिर 983506700744